मननार की खारी सिरलंका और भारत के बीच मौजूद है इस खारी में एक ऐसा सी क्रियेचर यानि समुद्री जीव पाया जाता है जिसके एक कीलो की कीमत 2,69,000 रुपय है ये दिखने में कुकुम्बर यानि खीरे जैसा लगता है इसलिए इस जीव का नाम ही सी कुकुम्बर यानि समुद्री खीरा रग दिया गया ये लचीला और नरम होता है इस जीव का शिकार सिरलंका और दक्षिन भारत में सबसे ज़्यादा किया जाता है इसकी स्मगलिंग बड़े पैमाने पर अंतराश्टिय बजारों में भी की जाती है समुद्री जीव का इस्तिमाल केंसर के लाज कमो तेजना बढ़ाने वाले मेडिसीन, कॉस्मेटिक्स और तेल बनाने में किया जाता है इस जीव का समुद्र के इको सिस्टम में भी महत्तोफोर्न रोल होता है ये जीव रेत के नीचे दबे छोटे जीव को खाता है यही नहीं समुद्री खीरे के पौट्री यानि मल में अमोनिया, कैलसियम और नाइट्रोजन निकलती है जो कोडल रीफ के निए फाइदे मन्द होता है ये समुद्र में बढ़ रही एसिड की मात्रा को कम करता है और समुद्र में प्रदूर्शन को भी कम करता है गौल तलब है कि चीन समेथ साउथ इस्ट एसिया के कई देशों में समुद्री खीरे की मांग बहुत है इसे पका कर खाते हैं ऐसे में ज़्यादा शिकार होनी कारण समुद्री खीरा विलुफ हो रहा है इस जीव की प्रजाती को इसमगलिंग की वज़ह से खतरा है एक आकरे के मुताविक बीते 41 सालों में समुद्री खीरे की कीमत 50 गुना तक बढ़ गई है साल 1980 में इसकी कीमत जहां करीब 5,180 रुपए प्रती किलो थी तो वहीं अब इसकी कीमत बढ़कर 20,721 रुपए किलो हो गई है वही समुद्री खीरे की कुछ खास तरह की प्रजातियों की कीमत 2,69,000 रुपए प्रती किलो है आपको समुद्री कीरे के बारे में जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके अपने राय दे और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले और फेस्बूक पेज़ को लाइक कर ले सब्सक्राइब करें पर्यावरन पोस्ट